Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं gwenom vs carnage के थर्ड पार्ट में और ये इसका फाइनल पार्ट होने वाला है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हमने देखा था, KNULL अर्थ 65 की मैरी जेन को बना देता है कार्नेज और उसके बाद मैरी जेन अपना गुस्सा निकालती है Gwen पर, क्योंकि उसका काबू नहीं रहता उसके इमोशंस पर। यहाँ पर Gwen सोच रही है कि जब वो ghost-spider बनी थी तो उसे भी कुछ टाइम लगा था एडजस्ट करने में। वो कहती है मुझे भी नहीं पता था कि मेरी पावर्स कैसे काम करती हैं, मुझे नहीं पता था मेरे साथ हो क्या रहा है, कोई भी मुझे सिखाने वाला नहीं था। जब मुझे मेरा नया सूट मिला जो कि मेरे विचारों के साथ चलता था तो मुझे लगा कि मैंने सब कुछ जान लिया है, बट मैंने सब कुछ खो दिया था। मुझे काम करना पड़ा ताकि मैं बन सकूं ghost-spider। बट अगर ये सब मेरे साथ हुआ था तो एमजे क्या लूज कर रही होगी। वो एमजे का पीछा कर रही है। वो उसके पीछे जाती है और कहती है एमजे मैं तुमसे लड़ना नहीं चाहती। तो एमजे कहती है तुम अभी भी मेरा पीछा कर रही हो। Gwen कहती है प्लीज एमजे। तो वो कहती है तुम बहुत ही ज्यादा हिपोक्रेट हो। Gwen कहती है ये तुम क्या कह रही हो। वो कहती है तुम तभी खुश होती हो जब तुम ही हीरो हो, तुम और किसी को हीरो बनना नहीं देखना चाहती। तुमने पीटर को भी इसीलिए मारा था ना, तुम नहीं चाहती थी कि वो स्पेशल रहे, तुम चाहती थी बस तुम ही स्पेशल रहो, तुम्हें ही जीतना था। तुम ये सब सहन नहीं कर सकती थी कि और कोई हीरो बने। Gwen कहती है वो हैरी को मारने वाला था और वो तुम्हें भी हर्ट करने वाला था, इसीलिए मुझे उससे फाइट करनी पड़ी। एमजे कहती है ठीक है, ये कह के खुद को दिलासा दे लो। तभी वो अपना हाथ उठाती है और उसमें से वेब को छोड़ती है। वो जाला सीधा जाके चिपक जाता है एक ड्रैगन से। वो जोर जोर से हंसती है और उसको कहती है बाय बाय Gwen। Gwen कहती है एमजे। Gwen सोच रही है कि उसे पता कैसे चला कि वहां पे ड्रैगन आने वाला है, उसने तो ऊपर की ओर देखा भी नहीं एक बार। जब मैं उस KNULL के पास थी तो उसे भी पता था कि वो सब क्या सोच रही है और उसने कहा था कि वो अब उसकी हो चुकी है और ये ड्रैगन्स भी तो उसी के हैं ना, मुझे लगता है ये सब उसी के पार्ट हैं, ये ड्रैगन भी और एमजे भी। KNULL तो मुझे भी अपने कब्जे में करना चाहता था, वो मेरे सूट को भी अपना पार्ट बनाना चाहता था, इसीलिए वो कह रहा था कि मैं उसकी क्यों नहीं हूँ। जब मेरा कॉस्ट्यूम मेरे साथ बॉन्ड हुआ था तो मैं भी थोड़ा सा घबरा गई थी। वो स्पाइडर ही थे जो मेरे सूट को फील करवाते थे, छोटी चीजों को भी बहुत ही बड़ा, और वो उनको एम्पलीफाई कर देते थे अपने होस्ट में। मुझे लगता है एमजे के साथ भी यही हो रहा है। ये उसकी फीलिंग्स तो हैं, बट वो सूट उसको और भी बड़ा बना रहा है। एमजे कहीं दूर पहुंच चुकी है पर Gwen भी उसके पीछे पहुंच जाती है। Gwen कहती है पर उसके सूट में थोड़ा सा हिस्सा मेरा भी है, सो वो पूरी तरह से KNULL की नहीं है, मुझे उसको सेव करना होगा। वो कहती है हे एमजे। एमजे कहती है तुम फिर से आ गई, मुझे लगता है तुमने रिजेक्शन को सहना नहीं सीखा। Gwen कहती है एमजे ये तुम नहीं हो, ये तुम्हारा सूट बोल रहा है, ये तुम्हारे अंदर से KNULL बोल रहा है। यह सब ऐसे नहीं होना चाहिए था, मैंने ये देखा हुआ है, ये सब हाइव माइंड से वर्क करता है। तुम गुस्सा हो पर तुम ईवल नहीं हो उस KNULL की तरह। एमजे उस पर हमला करते हुए कहती है ये मेरा सूट है, हम दोनों एटर्नल हैं और ग्लोरियस भी, और हम तुमसे बेटर हैं। ग्वेन काफी पीछे जाके गिरती है। एमजे कहती है मैं तुमसे हमेशा बेटर थी, यहाँ से भाग जाओ GHOst-SPIDER, शायद तुम्हें इस डायमेंशन को भी धोखा देकर भाग जाना चाहिए। ग्वेन सोच रही है कि ये KNULL है, ये एमजे नहीं है, और उसे पता है मैं यहाँ से नहीं जाने वाली। एमजे को गुस्सा होने का हक है, ये उसी का गुस्सा है और ये अलग तरीके से आ रहा है। कोई स्पेस कोड उसको मेरे से नहीं छीन सकता और ना ही मेरे सूट को। एमजे एक बिल्डिंग में जाती है और वहां पर अपने जाले ही जाले बिखेर देती है। ग्वेन जैसे ही अंदर जाती है वो जाले उसको चिपकना शुरू कर देते हैं। ग्वेन कहती है मुझे ऐसे फील हो रहा है जैसे KNULL का हाथ मेरे सर पर ही हो। वो कहती है मुझे यहाँ से छुड़वाना होगा खुद को। वो बड़ी मुश्किल से वहां से छूटती है। एमजे एक बड़े से थिएटर में पहुंचती है। वो कहती है ग्वेन मुझे पता है तुम यहाँ छुपी हो, हम तुम्हें फील कर सकते हैं। वो अपने जाले फेंकती है और वहाँ के इंस्ट्रूमेंट्स को अपनी ओर खींच लेती है। ग्वेन कहती है ये है क्या? वहाँ पर जो आदमी छुपा होता है एमजे उसको भी अपने जालों से जकड़ लेती है और उसको खींचना शुरू कर देती है। तभी वहाँ पर ग्वेन आती है और कहती है ये सब रोको एमजे। एमजे फिर से उस पर हमला करती है। ग्वेन कहती है उस आदमी को अकेले छोड़ दो। एमजे कहती है कौन सा आदमी, मुझे तो एक सोल्जर दिखाई दे रहा है। हम देखते हैं कि उस आदमी को भी कुछ होने लगता है। वो symbiote को उसको जकड़ना शुरू कर देता है। ग्वेन कहती है तुम्हें ये करने की जरूरत नहीं है। एमजे कहती है मैं ये करना चाहती हूँ, सो मैंने करा। ग्वेन कहती है एमजे ये तुम नहीं हो, ये KNULL है। तो एमजे कहती है मुझे लगता है कि मैंने तुम्हारी प्रॉब्लम को ढूंढ लिया है, तुम्हें अभी भी लगता है कि कुछ डिफरेंस है। उसने मुझे वो दिया जो तुम कभी भी मुझे नहीं दे पाई। उसने मुझे वो पावर दी है जो तुमने मेरे से शेयर करने से इनकार कर दिया था। ग्वेन कहती है मैं नहीं कर सकती थी, मेरा सूट तुम्हें मार देता। एमजे कहती है मैंने बहुत टाइम वेस्ट कर दिया, मैं अपने लिए एक नया बैंड बनाने वाली हूँ, वो बैंड जो मेरे से कभी भागेगा नहीं। वो ग्वेन पे अपने जाले फेंकती है, उसको जकड़ लेती है और वो खुद वहां से गायब हो जाती है। ग्वेन कहती है एमजे कहाँ गई? तभी वो देखती है कि वो आदमी भी कन्वर्ट हो चुका होता है। वो उसको अपने जालों से चिपका देती है। वो वहां से भाग जाती है और कहती है सो एमजे अपना नया बैंड बनाना चाहती है, इसके लिए उसको लोग चाहिए होंगे और उसके लिए उसे वेन्यू भी काफी बड़ा चाहिए होगा। वो कहती है मुझे शायद पता है वो कहाँ गई होगी। और यहाँ एमजे पहुंच चुकी है मेडिसन स्क्वायर गार्डन में। वो अंदर जाती है और देखती है वहाँ एक लड़की छुपी होती है। वो कहती है तुम छोटी सी चूही मुझसे नहीं छुप पाओगी, कैट ने तुम्हें ढूंढ लिया है। ग्वेन भी वहाँ पहुंच चुकी है। वो कहती है यहाँ पर कोई है? वो कहती है चलो उसने कोई निशान तो छोड़ा है, I hope उसने किसी को हर्ट नहीं किया हो। वो अंदर जाती है और देखती है उसके सामने एमजे होती है। उसने दो लोगों को बंदी बनाया होता है। वो कहती है अभी तुम इस बैंड को खराब नहीं कर सकती, ये मेरा नया बैंड है। ग्वेन कहती है उसे बैंड की पड़ी है जबकि वो लोगों को हर्ट कर रही है। I think अभी भी उसके अंदर एमजे कहीं जिंदा है, बट मैं उसको अभी भी सेव कर सकती हूँ। वो उसकी ओर जाती है और भागती है। वो कहती है मुझे पता है तुम्हारे पास नया बैंड है, इसीलिए मैं यहाँ आई हूँ।
मैं तुम्हें चैलेंज करना चाहती हूँ। एमजे कहती है तुम्हारी आर्मी कहाँ पर है? तो वो कहती है मैं अकेली हूँ बस। प्रूव करो कि तुम मुझसे बेटर हो, प्रूव करो कि तुम मुझसे बेटर डिजर्व करती हो। तुम में ईगो है और गुस्सा है, पर मुझे पता है तुम एक अच्छी पर्सन हो। वो कहती है कम ऑन एमजे। तो एमजे कहती है चलो फिर, मैं तुमसे लड़ूंगी ही नहीं, मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय कर दूंगी। ग्वेन कहती है साउंड तो symbiote को इफेक्ट करती है और वैसे भी एमजे सबसे वर्स्ट होस्ट होगी और शायद वो ना होती अगर वो इतना गुस्सा नहीं होती मेरे पे। वो उस ड्रम वाले लड़के को हटाती है और खुद ड्रम बजाना शुरू कर देती है। ग्वेन कहती है कि सभी symbiotes को इशू होता है साउंड के साथ, पहले ये मुझे भी हर्ट करता था, बट एमजे वो पूरी तरह मेरे सूट से कनेक्ट नहीं है, KNULL के पास है उसका हाइव माइंड और मेरा सूट हमेशा से मेरी सुनता रहा है। एमजे कहती है स्टेसी यहाँ से भाग जाओ, ये मेरा मोमेंट है। वो कहती है हाँ ये मोमेंट तो है, वो मोमेंट जिसमें तुम मेरे पास वापस आ जाओगी। ग्वेन कहती है जब वो आपस में कनेक्ट नहीं रहेंगे अभी मैं कुछ कर सकती हूँ, हाँ मौका मिल गया। तभी वो अपने स्पाइडर्स को कहती है वापस आ जाओ। एमजे चिल्लाती है नहीं, उसका कनेक्शन टूटना शुरू हो जाता है, बट तभी वो ग्वेन पे हमला कर देती है। ग्वेन कहती है हमें नया प्लान चाहिए होगा, मुझे मेरे स्पाइडर्स पे कंट्रोल करना होगा, इससे हम KNULL से छुटकारा पाएंगे। एमजे कहती है मेरे पास वापस आओ और फाइट करो। ग्वेन कहती है हाँ फाइट करूंगी पर तुम्हारे तरीके से नहीं। वो बंदियों को कहती है यहाँ से भाग जाओ। ग्वेन कहती है तुम मुझे बिलोंग करती हो, तुम मेरे से बॉन्डेड हो, ये सब तुमसे ये symbiote करवा रहा है। वो अपने स्पाइडर्स को कहती है इस symbiote को मार दो। एमजे चिल्लाती है ये तुमने किया। ग्वेन कहती है ये मैं ऑन पर्पस नहीं किया, बट मैं तुम्हें छोड़ने नहीं वाली, ना ही अपने स्पाइडर्स को, हमें तुम्हें फिक्स करना होगा। और वो एमजे को दबोच लेती है। एमजे कहती है मैं परफेक्ट हूँ। ग्वेन कहती है ये सूट तुम्हें किल कर देगा। एमजे तुम कार्नेज नहीं हो। एमजे प्लीज मेरी बात सुनो। अभी एमजे को कुछ होता है, वो कहती है ग्वेन मुझे अच्छा नहीं लग रहा, और वो वापस अपने असली रूप में आ जाती है। ग्वेन उसको पकड़ लेती है और कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो अपना मैजिक ब्रेसलेट निकालती है और टेलीपोर्ट करने की कोशिश करती है, पर वो दरवाजा साथ ही बंद हो जाता है। ग्वेन कहती है ये क्या हुआ? वो कहती है नहीं नहीं मेरा टेलीपोर्टर ये अभी भी काम नहीं कर रहा। मुझे लगता है KNULL को पता चल गया था कि ये कैसे काम करता है और इसकी जानकारी उससे एमजे से मिली होगी। इसका मतलब है मेरे सूट के बारे में भी उसे सब कुछ पता चल गया होगा और वो मुझे यहाँ से नहीं जाने देगा। वो कहती है एमजे मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहती थी, मैं तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगी और इस बार तुम मेरे साथ आ रही हो। वो उसको वहां से ले जाती है। वो कहती है मैं तुम्हें किसी सेफ जगह पर छोड़ दूंगी जब तक मुझे ये नहीं पता लगता कि मेरे नेकलेस में क्या प्रॉब्लम हो गई है, बट इस टाइम मुझे कहीं और भी जाना है, मुझे ये पता करना है कि गॉड से कैसे लड़ना है। तो गाइस इसी के साथ इस स्टोरी का दी एंड होता है। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।